हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका आज के इस वीडियो में। दोस्तों आज हम क्या करने वाले हैं, तो आज हम एक पूरी प्रोसेस करने वाले हैं राइट फ्रॉम Journal एंट्री से लेकर ledger posting तक। जी हाँ, बिल्कुल सही दोस्तों, हम पहले तो कुछ हमें जो ट्रांजैक्शंस दिए गए हैं इस क्वेश्चन में, इन चार ट्रांजैक्शंस की हम पहले तो Journal एंट्री करेंगे और ये भी समझेंगे कि उन Journal entries की ledger posting किस तरह से की जाती है। अच्छा दोस्तों, हम यहाँ तक ही नहीं रुकने वाले, लेकिन ledger posting का Balancing भी कैसे करते हैं, जो ledger accounts आपके बनते हैं उनको भी बैलेंस किस तरह से किया जाता है वो भी हम देखने वाले हैं। क्योंकि जब तक आप ledger accounts को बैलेंस नहीं करते आपके ledger accounts कंप्लीट ही नहीं होते हैं दोस्तों, और आपको पूरे नंबर्स मिलेंगे ही नहीं। इसीलिए इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, जिसमें कि हम पहले तो Journalise करेंगे, फिर उन Journal entries को ledger में पोस्ट करेंगे और उन ledger accounts को बैलेंस भी करने वाले हैं। तो आइए दोस्तों देखते हैं आज का हमारा ये Numerical है क्या एग्जैक्टली। इसमें हमें चार ट्रांजैक्शंस दिख रहे हैं। वो चार ट्रांजैक्शंस, पहला है फर्स्ट जनवरी का, Ram started business with a capital of ten thousand rupees. जी हाँ, फर्स्ट जनवरी महीने की पहली तारीख, Ram started business with capital of ten thousand. Second Jan purchased furniture for cash four thousand. Third is purchased goods from Mohan account on credit two thousand and fourth paid cash to Mohan one thousand rupees. दोस्तों चार अलग तरह के ट्रांजैक्शंस मैंने जानबूझकर यहां पर लिए हैं। पहला ट्रांजैक्शन देखेंगे तो ये कैपिटल अकाउंट से है, दूसरा रियल रियल अकाउंट का है, तीसरा नॉमिनल और पर्सनल अकाउंट का है और चौथा जो है वो रियल और पर्सनल अकाउंट का है। तो ताकि इसी Numerical में आपको सभी तरह के accounts की आइडिया आ जाए, इसलिए ये चार ट्रांजैक्शंस मैं आपके लिए लेकर आया हूं। तो आइए चलते हैं और समझते हैं कि सबसे पहले इनकी Journal entries कैसे होती है। Let us begin. ये हमने बना लिया Journal entries का फॉर्मेट। सबसे पहला ट्रांजैक्शन हमारे पास था दोस्तों first January, Ram started business with a capital of ten thousand rupees. अब आप बताइए सबसे पहले तो कौन से दो accounts इन्वॉल्व है इसमें? जी हाँ, बिल्कुल सही, एक है राम का अकाउंट और दूसरा है कैपिटल अकाउंट। अच्छा, लेकिन राम और कैपिटल का तो एक ही अकाउंट है, तो इसीलिए एक है राम का कैपिटल अकाउंट और दूसरा है जब भी बिजनेस स्टार्ट करते हो तो आपके पास कैश आती है, आपके पास यानी बिजनेस के पास। तो इसे हम कैसे एंटर करते हैं? सबसे पहले हम लिखते हैं डेट जो कि है फर्स्ट जनवरी। अच्छा, अब कैश बिजनेस के अंदर आ रही है, तो अगर कैश बिजनेस में आती है तो debit what comes in is the rule, है ना। कैश रियल अकाउंट है और रियल अकाउंट कहता है Debit what comes in, इसीलिए हम कैश अकाउंट को Debit करेंगे। कितनी अमाउंट है? टेन थाउजेंड, बिल्कुल सही दोस्तों। अच्छा, इसके अगेंस्ट जो है वो आपका है कैपिटल अकाउंट। अब जैसे हम जानते हैं कैपिटल यानी राम्स कैपिटल है, तो ये पर्सनल अकाउंट है, तो इसीलिए कैपिटल अकाउंट is credited. क्यों? पर्सनल अकाउंट कहता है debit the receiver and credit the giver. यहां पे कैपिटल देने वाला कौन है?
राम है, तो इसीलिए कैपिटल अकाउंट हम इसको लिखते हैं to capital account credited for ten thousand और इसका नरेशन आ जाएगा दोस्तों बीइंग स्टार्टेड बिजनेस, क्योंकि बिजनेस स्टार्ट किया इसलिए हमने ये ट्रांजैक्शन किया है दोस्तों। ये होगी आपकी पहली Journal एंट्री। अब दूसरी Journal एंट्री क्या है दोस्तों, तो दूसरा ट्रांजैक्शन है सेकंड जैन का, purchased furniture for cash four thousand rupees. दोस्तों purchased furniture for cash rupees four thousand. कौन से दो accounts इन्वॉल्व है इसमें? एक तो है फर्नीचर अकाउंट, एक है कैश अकाउंट। देखा जाए तो दोनों ही रियल accounts है, और क्योंकि दोनों ही रियल accounts हैं इसीलिए दोनों में एक ही रूल लगता है। कैसे करते हैं देखिए, सबसे पहले तो डेट लिखेंगे सेकंड जैन। अब फर्नीचर अंदर आ रहा है या बाहर जा रहा है दोस्तों? अगर आप फर्नीचर जो कि एक एसेट है जिसे आप खरीद रहे हो, तो furniture comes into your business, so rule is debit what comes in, so furniture account debited, amount है फोर थाउजेंड, और क्या जा रहा है उसके अगेंस्ट? कैश आप दे रहे हो, तो कैश अकाउंट is credited. क्यों? Debit what comes in, credit what goes out. Cash बाहर जा रही है इसीलिए cash account is credited for four thousand rupees. और इसका नरेशन भी लिखना है हमने, बीइंग फर्नीचर परचेज्ड। अच्छा, नरेशन लिखते समय दोस्तों याद रखिएगा, नरेशन आप अपने शब्दों में लिख सकते हो, इसका कोई स्पेसिफिक फॉर्मेट नहीं है। सिर्फ एक चीज ध्यान रखनी है, आपने शुरुआत में बीइंग ये वर्ड आना चाहिए। ऑलराइट, तो ये बन गई आपके पहले दो Journal entries. अब बचे हुए दो Journal entries भी कर लेते हैं, फिर हमें जाना है ledger posting की तरफ। आपका थर्ड Journal एंट्री है purchased goods from Mohan on credit. अच्छा दोस्तों, अब ध्यान से, यहां पर है परचेज ऑफ गुड्स। जब आप मटेरियल या गुड्स खरीदते हो तो आपके बिजनेस के लिए वो एक एक्सपेंस है। आप जो गुड्स खरीदते हो वो आपकी एसेट नहीं बनती है, वो आपका बिजनेस एक्सपेंस है, क्योंकि उसको आप बिजनेस में यूज करते हो और उसमें से ही सेल्स बनता है आपका, तो इसीलिए ये एक्सपेंस है, इसीलिए यानी ये होता है नॉमिनल अकाउंट। तो हम इसमें डेट लिखेंगे, और कौन से नॉमिनल अकाउंट में? गुड्स अकाउंट नहीं बनता है दोस्तों, हमने पहले भी डिस्कस किया था कि गुड्स अकाउंट नहीं बनता है हमारा, या तो परचेज अकाउंट बनता है या सेल्स अकाउंट बनता है। तो यहाँ पे परचेज है, इसलिए हम करेंगे डेबिटेड परचेज अकाउंट। क्यों भाई परचेज अकाउंट को Debit क्यों किया है हमने यहाँ पे? क्योंकि रूल कहता है debit all expenses and losses and credit all incomes and gains. A purchase is an expense, so we have debited it. Debit all expenses, so purchase account debited, amount is two thousand rupees. और उसके अगेंस्ट है, इसके अगेंस्ट क्या आएगा दोस्तों, दूसरा अकाउंट कौन सा आएगा? credit ट्रांजैक्शन है। जी हाँ, बिल्कुल सही, क्योंकि हम जानते हैं जब भी credit ट्रांजैक्शन होता है तो हम उस पार्टी का नाम लिखते हैं। अगर कैश ट्रांजैक्शन होता तो पार्टी के नाम को हम इग्नोर कर देते, लेकिन ये credit ट्रांजैक्शन है तो इसीलिए यहाँ पे पार्टी का नाम आएगा, आएगा to Mohan's account credited two thousand rupees. अच्छा, मोहन्स अकाउंट credit क्यों हुआ? क्योंकि पर्सनल अकाउंट का रूल है debit the receiver credit the giver.
and Mohan is the giver of credit, इसीलिए Mohan's account is credited for 2000। Narration में लिख देंगे being goods purchased on credit. बिल्कुल बढ़िया। अब फोर्थ ट्रांजैक्शन Journalise कर लेते हैं। क्या है fourth transaction? Paid cash to Mohan 1000 rupees. Paid cash to Mohan 1000। अब इसमें दो कौन से accounts हैं, एक तो हो गया कैश अकाउंट और एक है मोहन्स अकाउंट। पहले डेट लिखेंगे। अब कैश अकाउंट क्या है? Cash account is a real account. Cash real होता है, एसेट होता है, so cash account should be real account. अच्छा, कैश अंदर आ रहा है या बाहर जा रहा है बताइए दोस्तों। मोहन को हम आप कैश दे रहे हो, सो कैश इज पेड यानी cash is going out. So debit what comes in, credit what goes out, इसीलिए कैश अकाउंट credit होने वाला है। लेकिन उसी के साथ में मोहन का अकाउंट क्या है? पर्सनल अकाउंट है, तो rule is debit the receiver, credit the giver. अब मोहन को पैसे मिल रहे हैं, सो रिसीवर इज मोहन, प्राप्तकर्ता कौन है? मोहन है, इसलिए हम Mohan account will be debited एक हजार रुपए से, और उसके अगेंस्ट आएगा कौन सा हमने बात किया था? बिल्कुल सही, cash account will be credited for one thousand rupees. Narration लिखना मत भूलना, बीइंग कैश पेड 1000। दोस्तों यहां पर हमने चारों ट्रांजैक्शंस की Journal entries कर ली है। Now let us see the ledger postings. इन्हीं चार ट्रांजैक्शंस की, इन्हीं चारों Journal entries के हम ledger posting कैसे करते हैं, आइए देखते हैं। सबसे पहले हम एक एक ट्रांजैक्शन को लेंगे। ओके, आपका पहला ट्रांजैक्शन था Ram started business with capital of 10,000, है ना, उसकी ये Journal एंट्री है। अच्छा, अभी आपको ledger बनाते समय क्या ध्यान रखना है दोस्तों, कौन से दो accounts इन्वॉल्व है और कितनी अमाउंट इन्वॉल्व है, क्योंकि अमाउंट दोनों जगह पे तो सेम होने वाली है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिए कौन से दो accounts इन्वॉल्व है। पहला है कैश अकाउंट और दूसरा है कैपिटल अकाउंट। डेट हमारी फर्स्ट जैन है दोस्तों, याद रखिएगा हाँ इन चीजों को। फर्स्ट जैन को कैश अकाउंट एक है, दूसरा है कैपिटल अकाउंट। कौन सा डेबिटेड है? Cash account is debited and capital account is credited. अच्छा, अब ledger बनाते समय आपको क्या करना होता है, ये जो दो accounts होते हैं ना आपके, आपको इन दोनों अकाउंट के नाम से दो अलग-अलग टेबल्स बनाने हैं। कैसे बनाएंगे समझिए मेरे साथ। ये देखिए हमने एक टेबल बना लिया। अब ये ledger का फॉर्मेट है, आपको पता होगा, अगर आपको पता नहीं है तो मैंने इससे पहले जो वीडियो बनाई थी लेजर्स पर, उसको आप समझ लीजिए, जिस, जिसमें मैंने ये फॉर्मेट आपको पूरी तरह से एक्सप्लेन किया है। तो ये आपका बन जाता है कैश अकाउंट और एक दूसरा अकाउंट साथ में बनेगा, वो बनेगा कैपिटल अकाउंट। अच्छा, कैश अकाउंट की एंट्री कैसे होगी दोस्तों? डेट है फर्स्ट जनवरी। अभी आप मुझे बताइए उस Journal एंट्री में कैश अकाउंट डेबिटेड था या क्रेडिटेड था?
बिल्कुल cash account debited to capital account था, तो इसीलिए कैश अकाउंट को हम Debit साइड में एंट्री करेंगे, कैश अकाउंट के Debit साइड में एंट्री करेंगे। लेकिन यहाँ पे क्या लिखेंगे, कैश अकाउंट तो ऊपर ही नाम है, तो यहाँ पे फिर से कैश नहीं लिखेंगे। कैश अकाउंट किस अकाउंट के अगेंस्ट में डेबिटेड था? It was against capital account, है ना, कैश अकाउंट के ऑपोजिट अकाउंट था कैपिटल अकाउंट, तो इसीलिए हम यहाँ पर लिखेंगे cash account debited to capital account. Opposite account था कैपिटल अकाउंट, इसलिए हम यहाँ पे लिखते हैं टू कैपिटल अकाउंट और उसकी जो अमाउंट है वो यहाँ पे लिख देंगे दस हजार रुपए। दोस्तों कैश अकाउंट की ledger posting हो गई, फिनिश। इतना ही करना है आपको। जी हाँ, बिल्कुल सही, इतना ही करना है। कैश अकाउंट की ledger posting हो गई, first Jan to capital account ten thousand rupees. अभी इसी के साथ एक दूसरा अकाउंट भी आपका बनता है। कौन सा है वो दूसरा अकाउंट, चलिए बताइए। बिल्कुल बढ़िया, दूसरा अकाउंट बनेगा कैपिटल अकाउंट। तो और एक अकाउंट बनाएँगे और इसको नाम दे देंगे कैपिटल अकाउंट। एक है कैश अकाउंट, एक है कैपिटल अकाउंट। अब कैपिटल अकाउंट हमारी Journal एंट्री में क्या था, Debit था या credit था? क्रेडिटेड था, राइट। तो इसीलिए इसकी credit साइड में हम एंट्री करेंगे। पहले तो डेट लिखिए फर्स्ट जैन। क्रेडिटेड किस अकाउंट के अगेंस्ट था क्रेडिटेड? जैसे कैश अकाउंट कैपिटल के अगेंस्ट था, वैसे कैपिटल अकाउंट कैश अकाउंट के अगेंस्ट है, तो इसलिए यहाँ पे आएगा by cash account, first January by cash account और अमाउंट लिख दीजिए दस हजार रुपए। दोस्तों हो गया, पहली Journal एंट्री की आपकी ledger posting खत्म। इतना ही करना है। जो डेबिटेड था उस अकाउंट में Debit साइड में एंट्री आएगा, जो क्रेडिटेड था उस अकाउंट में credit साइड में एंट्री आएगा। हाँ, बस नाम लिखते समय कैश अकाउंट के ऑपोजिट कैपिटल है तो यहाँ पे कैपिटल अकाउंट आ जाएगा, और कैपिटल अकाउंट के अगेंस्ट कैश है तो यहाँ पे कैश आ जाएगा। हाँ, एक चीज याद रखने जैसी है, जब भी आप Debit एंट्री करते हो, जब भी आप Debit साइड में एंट्री करते हो तो you will start it with the word to, to के साथ शुरू करते हैं। और जब भी credit साइड में एंट्री करते हो तो आप इसकी शुरुआत करते हो बाय से, आप इसकी शुरुआत करते हो बाय से। ये चीज याद रखना। चलिए हमारी पहली Journal एंट्री हो गई। दूसरी Journal एंट्री क्या है? Second was purchased furniture for cash four thousand. तो यहाँ पे देखिए कौन सेकंड जैन है, कौन से दो accounts इन्वॉल्व है, एक तो है फर्नीचर अकाउंट और एक है कैश अकाउंट। बिल्कुल सही, फर्नीचर अकाउंट और कैश अकाउंट है, अमाउंट है फोर थाउजेंड। फर्नीचर अकाउंट डेबिटेड है, कैश अकाउंट क्रेडिटेड है। दोस्तों अब ये दूसरी ही एंट्री से आप खुद इसको बनाने लग जाओगे। चलिए साथ में करते हैं, याद रखना है बस, second Jan furniture account debited to cash account four thousand. तो पहले बनेगा हमारा कैश अकाउंट तो है ही हमारे पास बना हुआ, तो कैश अकाउंट क्या था, डेबिटेड था या क्रेडिटेड था? बिल्कुल सही, कैश अकाउंट वाज क्रेडिटेड, इसीलिए कैश अकाउंट के हम अंडर हम लिखेंगे credit साइड में, डेट डालेंगे सेकंड जैन। अब ये किसके अगेंस्ट है दोस्तों? Cash account was against furniture account, बिल्कुल सही। और हम credit में लिख रहे हैं, इसको लिखेंगे बाय फर्नीचर अकाउंट और अमाउंट।
बाय फर्नीचर अकाउंट और अमाउंट फोर थाउजेंड रुपीज यहाँ पे आ गया। दोस्तों हमारी कैश अकाउंट में credit एंट्री हो गई, लेकिन हमारे पास क्या अभी फर्नीचर अकाउंट बना हुआ है? नहीं बना हुआ, राइट। तो अभी हमको फर्नीचर अकाउंट बनाना पड़ेगा, तो बना लेते हैं, कौन सी बड़ी बात है। तो यहाँ पे हमने एक अकाउंट बना लिया और उसको नाम दे दिया फर्नीचर अकाउंट। बिल्कुल, अब फर्नीचर अकाउंट में कौन से साइड में एंट्री आएगी आप बताओ? बिल्कुल सही, Debit साइड में आएगी, क्योंकि furniture account was debited. Journal में ये Debit साइड में था, इसीलिए furniture account debited to second Jan. Amount क्या लिखेंगे? टू कैश अकाउंट। क्यों? क्योंकि फर्नीचर अकाउंट कैश अकाउंट के अगेंस्ट डेबिटेड था और Debit साइड में है, इसलिए हम इसको टू से स्टार्ट कर रहे हैं। तो टू कैश अकाउंट, अमाउंट कितनी आएगी दोस्तों? वही आ जाएगी जो पहले आई थी, यानी फोर थाउजेंड। खत्म, बिल्कुल बढ़िया। सेकेंड ट्रांजैक्शन में भी आपकी Journal एंट्री और ledger posting खत्म हो गई है। बस दो ही चीजें तो लिखनी थी दो जगह पर, दैट्स इट. मेरे ख्याल से आपको समझ में आ रहा है, नहीं आ रहा है तो थोड़ा सा पीछे जाइए, समझ लीजिए और फिर आगे चलिए। तो अब हम करते हैं थर्ड Journal एंट्री की ledger posting. कौन सा है हमारा third journal entry? Third journal entry is purchased goods from Mohan on credit 2000। जी हाँ, गुड्स खरीदे हैं मोहन से 2000 रुपीस credit पर, तो इसकी हमने Journal एंट्री बनाई थी। थर्ड जैन डेट था, purchase account debited to Mohan's account 2000 rupees, purchase account debited to Mohan's account 2000 rupees. तो याद रखना है date, purchase account debited to Mohan's account 2000। अब कौन से दो accounts बनेंगे दोस्तों? हम बनाने वाले हैं परचेज का अकाउंट और Mohan's account. Purchase account and Mohan account, ये दो accounts हमको बनाने होंगे। तो चलिए बना लेते हैं। पहला अकाउंट बनेगा जिसको नाम दे देंगे परचेज अकाउंट। अब परचेज अकाउंट Debit था या credit था? बिल्कुल सही, Debit था। तो डेट डालेंगे third January. Purchase account debit तो था, इसलिए यहां पे Debit साइड में एंट्री आएगी, लेकिन किसके अगेंस्ट था? This was against Mohan's account. तो यहां पे लिखेंगे third Jan to Mohan's account और उसकी अमाउंट कितनी थी? 2000। हो गया, बिल्कुल आसान। अब इसी के अगेंस्ट दूसरा कौन सा अकाउंट बनेगा दोस्तों? चलिए आप बोलिए। एक तो परचेज अकाउंट अगेंस्ट मोहन था, तो दूसरा तो कितना आसान है, और एक अकाउंट बना लो और उसको नाम दे दो Mohan's account. Mohan's account and now this will be debit और credit. ये एंट्री Debit में थी तो ये ऑब्वियसली credit में आ जाएगी, क्योंकि आपकी Journal एंट्री में भी तो मोहन्स अकाउंट credit में था। तो credit साइड में हम डेट लिखेंगे और किसके अगेंस्ट आएगा ये?
अब ये परचेज अकाउंट के अगेंस्ट आने वाला है, क्योंकि परचेज अकाउंट में मोहन्स अकाउंट आता है तो मोहन्स अकाउंट में परचेज अकाउंट ही आएगा। तो लिखिए बाय परचेज अकाउंट। कितनी अमाउंट है दोस्तों? The amount is only two thousand rupees, that's it. दोस्तों थर्ड Journal एंट्री की भी पोस्टिंग हमारी हो चुकी है। अब बचा एक ही Journal ट्रांजैक्शन जिसको हम कर लेंगे और फिर हमको सिर्फ इन लेजर्स को Balancing रह जाएगा। और Balancing तो एक मिनट का भी काम नहीं है, सिर्फ समझने वाली बात है। शांति से समझिएगा, हम इसको पूरी तरह से, आपको पूरे के पूरे नंबर मिल जाए इसी तरह से हम इसमें काम करने वाले हैं, इसीलिए पूरा ध्यान से देखिएगा। अब तीन ट्रांजैक्शन हो गए हैं। फोर्थ Journal एंट्री हमारी है paid cash to Mohan one thousand rupees. कितनी कैश पे की है? वन थाउजेंड रुपीज टू मोहन। तो हमारी Journal एंट्री बनी थी फोर्थ जैन की, Mohan's account debited to cash account. Mohan's account was debited one thousand rupees to cash account. अब हमें दो अकाउंट कौन से चाहिए? एक तो चाहिए मोहन्स अकाउंट, एक चाहिए कैश अकाउंट। अब दोनों ही अकाउंट हमारे पास पहले से बने हुए हैं, तो इसके लिए हम नया अकाउंट नहीं बनाएंगे, बल्कि उन्हीं accounts में ये दो entries ऐड कर देंगे। तो पहला है Mohan's account debited for one thousand and cash account credited by one thousand against Mohan's account. तो चलिए यहाँ पे मोहन्स अकाउंट है, मोहन्स अकाउंट वाज डेबिटेड है ना, तो डेट लिखेंगे फोर्थ जनवरी। मोहन्स अकाउंट किसके अगेंस्ट डेबिटेड था? कैश अगेंस्ट। तो Debit में लिखेंगे Mohan's account debited to cash account. कितना अमाउंट है आपका? वन थाउजेंड। अब वापस जाएंगे, मोहन्स अकाउंट में कैश की एंट्री हो गई। अब हम वापस जाएंगे कैश अकाउंट में और कैश अकाउंट में देखते हैं तो क्या करना पड़ेगा, credit साइड में एंट्री आएगी, बिल्कुल सही, credit साइड में एंट्री आएगी फोर्थ जनवरी, किसके अगेंस्ट? बाय मोहन्स अकाउंट, है ना, बाय मोहन्स अकाउंट वन थाउजेंड रुपीज। बहुत ही बढ़िया दोस्तों, बहुत ही शानदार। तो इसी के साथ आपने सभी ledger पोस्टिंग्स भी कंप्लीट कर लिए हैं। अब जो एक स्टेज बचती है वो है सिर्फ और सिर्फ Balancing की, क्योंकि जब तक आप इनको Balancing नहीं कर लोगे आप यहां से ट्रायल बैलेंस की तरफ नहीं जा पाओगे। तो इसीलिए हमारी और आपकी तब तक ledger एंट्री भी खत्म नहीं होती है, ledger posting, Journal entries और ledger posting इनके Balancing के बाद ही खत्म होने वाली है। और Balancing जैसे मैंने बोला बिल्कुल मतलब थर्ड स्टैंडर्ड का बच्चा भी कर लेगा, इतना आसान है Balancing करना। चलिए देखते हैं कैसे करते हैं। सबसे पहले आपको करना है दोनों साइड की टोटल्स देखिए। अब हम पहले कैश अकाउंट को बैलेंस कर लेते हैं, ठीक है। तो कैश अकाउंट में Debit साइड में कितनी अमाउंट है दोस्तों? टेन थाउजेंड, करेक्ट। credit साइड में कितनी है? फोर थाउजेंड प्लस वन यानी फाइव थाउजेंड। अच्छा अब बताइए कौन सी बड़ी है, फाइव थाउजेंड या टेन थाउजेंड? आप भी बोलोगे सर क्या सवाल पूछ रहे हो, बिल्कुल टेन थाउजेंड बड़ी है। तो इसीलिए टोटल में इसकी टोटल है ना, इसकी टोटल है टेन थाउजेंड, तो चलिए टेन थाउजेंड यहाँ पे नीचे लिख लेंगे टोटल। अब इसकी टोटल फाइव थाउजेंड है इस साइड में, इस साइड में टोटल है टेन थाउजेंड, तो ये जो फाइव थाउजेंड, ये जो फाइव थाउजेंड है इस साइड में भी हम टोटल लिखेंगे सीधी की सीधी टेन थाउजेंड। दोनों साइड में जो भी बड़ी टोटल है वही बड़ी टोटल हम दोनों साइड में लिखने वाले हैं। तो यहाँ पे टेन थाउजेंड बड़ी है, है ना, दोनों में से, तो दोनों जगह पे हमने टेन थाउजेंड लिख लिया। लेकिन भाई यहाँ पे आपने टेन थाउजेंड लिख लिया, क्या सच में इसकी टोटल टेन थाउजेंड बन गई? नहीं हुई ना अभी। तो इसको टेन थाउजेंड करने के लिए यहाँ पे कुछ ऐड करना पड़ेगा आपको। कितनी अमाउंट डालेंगे तो टेन थाउजेंड बन जाएगी टोटल? बिल्कुल फाइव थाउजेंड डालना पड़ेगा, है ना। यहाँ पे आप ऐड करोगे फाइव थाउजेंड, लेकिन उसको लिखने के लिए आपको लास्ट डे ऑफ मंथ की एंट्री करनी पड़ती है, याद रखना, लास्ट डे ऑफ मंथ। अब जनवरी की काम कर रहे हैं तो जनवरी का लास्ट डे होता है थर्टी फर्स्ट जैन, इसीलिए हम यहाँ पे लिखेंगे थर्टी फर्स्ट जैन, और यहाँ पे हम लिखते हैं बाय बैलेंस कैरीड डाउन, इसे लिखते हैं बाय बैलेंस कैरीड डाउन। और कितनी अमाउंट आएगी दोस्तों? अमाउंट आती है फाइव थाउजेंड रुपीज। अब आप अगर देखते हो तो दोनों साइड की टोटल्स सेम हो गई है, है ना, ये भी टेन थाउजेंड हो गई, ये भी टेन थाउजेंड हो गई। अच्छा, ह-, हमने जो ये लिखा ना बाय बैलेंस कैरीड डाउन, ये ऐसा ही क्यों लिखते हैं, इसके पीछे का लॉजिक समझिए। सबसे पहले तो बाय क्यों आया, क्योंकि हम credit साइड में लिख रहे हैं। अगर ये Debit में होता तो ये बाय नहीं आता, यहाँ पे टू आ जाता, टू बैलेंस कैरीड डाउन आ जाता। दूसरी चीज, ये आपका बैलेंस है, Balancing फिगर है ना, इसलिए ये वर्ड बैलेंस आ गया। और ये बैलेंस जो है ये आप नीचे लेकर जाने वाले हो, this is being carried down, इसको आप नीचे लेकर जाने वाले हो, इसीलिए इसको लिखते हैं कैरीड डाउन। ओके, तो बाय बैलेंस कैरीड डाउन आपका फाइव थाउजेंड आ गया। क्या खत्म हो गया Balancing? नहीं, बस भाई एक और स्टेप बची है इसके Balancing में। अब आपको क्या करना है, जैसे कि समझिए जनवरी मंथ के लास्ट दिन पांच हजार रुपए आपका बैलेंस था, लेकिन ये कौन सी साइड में था दोस्तों? आपकी कौन सी साइड ज्यादा है? आपने यहाँ पे Balancing फिगर करके credit में तो लिखा है, लेकिन आपका ज्यादा कौन सा साइड में था? Debit में ही था ना। तो जब आप अगला महीना शुरू करोगे, नया accounting पीरियड शुरू करोगे, तो उसमें भी तो ये Debit साइड में ही दिखना चाहिए। इसीलिए इसके नीचे हम डालेंगे अगले महीने की पहली तारीख, यानी हम लिखेंगे फर्स्ट फेब। ध्यान से देखिएगा दोस्तों, हम यहाँ पे लिखेंगे फर्स्ट फरवरी, और यहाँ पे था बाय बैलेंस कैरिड डाउन, अब ये Debit में आएगा तो ये बाय का बन जाता है टू, और बैलेंस वही रहेगा, सिर्फ ये कैरिड डाउन बन जाएगा brought down. To balance brought down कितना है? To balance brought down is again amount तो वही रहने वाला है, क्योंकि पिछले महीने की लास्ट तारीख को आपका अकाउंट क्लोज हुआ था पांच हजार में, तो अगले महीने की पहली तारीख को अकाउंट उसी से तो ओपन होगा, इसीलिए to balance brought down five thousand rupees.
है ना, by balance carried down 5000 और यहाँ पे फर्स्ट फेब में to balance brought down 5000 rupees. अच्छा, एक चीज याद रखना, जब credit है तो बाय आया, Debit है तो टू आया। और एक चीज, जब भी इस टोटल के ऊपर बैलेंस आता है, याद रखना टोटल के ऊपर बैलेंस आता है तो वो होता है कैरिड डाउन, और टोटल के नीचे बैलेंस आता है तो उसे कहते हैं ब्रॉट डाउन। बस ये याद रखना दोस्तों, बाकी कुछ नहीं। तो ये कैरिड डाउन और ये फर्स्ट फेब का balance brought down same amount के साथ। अब आपका पूरा हो गया कैश अकाउंट का Balancing. जी हाँ दोस्तों, है ना बिल्कुल आसान कैश अकाउंट का Balancing. अभी ये तो हमने स्लो किया है समझने के लिए, एक एक स्टेप को बार बार बताते हुए, इसलिए आपको लग रहा है कि टाइम लग रहा है, लेकिन जब हम अगले करेंगे accounts तो बिल्कुल आसान आपको लगने वाला है दोस्तों। इसी तरह से मेरे साथ करते जाइए। तो ये हो गया कैश अकाउंट का Balancing. अभी अगर हमको कैपिटल अकाउंट का बैलेंस करना है तो क्या करेंगे दोस्तों, कौन सी साइड में है? अच्छा, Debit में तो कुछ है ही नहीं कैपिटल अकाउंट में, जो है सब credit साइड में। कितना है? 10,000, यानी Debit साइड में जीरो और credit साइड में टोटल 10,000। तो यही टोटल दोनों साइड में लिख लो, यहां पे भी 10,000 लिखो, यहां पे भी 10,000 लिख लो। अभी बताओ, यहां पे तो 10,000 है और यहां पे जीरो है, तो क्या टोटल 10,000 हो सकता है? नहीं हो सकता। तो यहां पे क्या करना पड़ेगा, Balancing फिगर डालना पड़ेगा। कौन से दिन की होती है balancing figure? Last day of the month की होती है Balancing फिगर। तो last day of the month is thirty first January, last day of the month is thirty first January. और यहाँ पे लिखते हैं हम, अच्छा ये Debit साइड है इसलिए अभी बाय नहीं आएगा बल्कि आ जाएगा टू बैलेंस कैरिड डाउन। मैंने बोला था टोटल के ऊपर है तो कैरिड डाउन आता है और नीचे है तो बाय तो ब्रॉट डाउन आएगा। अब यहाँ पे thirty first Jan to balance carried down, कितनी अमाउंट आएगी दोस्तों Balancing फिगर? अरे कुछ भी तो नहीं है यहाँ पे, तो पूरा ही लिखना पड़ेगा, यानी सीधा 10,000, बिल्कुल सही। और दूसरी साइड में ये बैलेंस इधर का तो है ही नहीं, तो इसीलिए ये Debit बैलेंस नहीं है ना, ये credit में आना चाहिए, तो इसीलिए इसी को इस डेट के नीचे ले जाओ, टोटल के नीचे अगले महीने की पहली तारीख यानी फर्स्ट फेब लिखेंगे और बैलेंस कैरिड डाउन बन जाएगा बैलेंस ब्रॉट डाउन, लेकिन credit होने के कारण बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन और अमाउंट तो वही आने वाला है 10,000, अमाउंट वही आएगा 10,000। दोस्तों हो गया आपका कैपिटल अकाउंट भी बैलेंस हो गया, इतना ही करना है। बहुत बढ़िया। चलिए और भी जो accounts हैं हमें उन सभी को बैलेंस कर लेते हैं। ओके, फर्नीचर अकाउंट आपको बैलेंस करना है। अब आप मेरे साथ कीजिए, मुझसे भी फास्ट आप कर सकते हो, मैं जानता हूं। कौन सी साइड में बैलेंस है? यहाँ पे 4000 है, यहाँ पे कुछ नहीं है, तो दोनों साइड टोटल लिख दो 4000 और 4000। अब क्या होगा, यहाँ पे Balancing फिगर चाहिए, कौन सी डेट में आती है balancing figure? Last day of the month आती है Balancing फिगर। तो सो थर्टी फर्स्ट जैन क्या लिखेंगे?
बिल्कुल बढ़िया, by balance carried down, total के ऊपर कैरिड डाउन, नीचे ब्रॉट डाउन, याद रखना। तो by balance carried down is four thousand rupees. और इसको नीचे लेके जाएंगे, इस साइड का बैलेंस है ना, तो बाय बैलेंस कैरिड डाउन को ऑपोजिट साइड में लेके जाते हैं फर्स्ट फरवरी, अगले महीने की पहली तारीख के साथ में, तो ये बन जाता है टू बैलेंस ब्रॉट डाउन। और क्या अमाउंट है, वही अमाउंट आ जाएगी फोर थाउजेंड। बिल्कुल बढ़िया दोस्तों। अब है आपका purchase account, furniture account balance हो गया है तो करते हैं purchase account. Purchase account debit में बैलेंस है टू थाउजेंड, credit में जीरो है, तो टोटल लिखेंगे दोनों साइड में टू थाउजेंड टू थाउजेंड, राइट। यहाँ पे भी टू थाउजेंड, यहाँ पे भी टू थाउजेंड। अब क्या होगा, यहाँ पे तो टू थाउजेंड नहीं है, तो इसलिए क्या करेंगे, डेट लिखो thirty first Jan, by balance carried down, balancing figure आ जाएगा टू थाउजेंड। अब इसी फिगर को नीचे कैरी करना है अगले महीने की पहली तारीख को और आपकी ऑपोजिट साइड में, तो आ जाएगा फर्स्ट फेब, क्या आएगा यहाँ पे, बाय बैलेंस कैरिड डाउन का बन जाता है टू बैलेंस ब्रॉट डाउन। बहुत बढ़िया दोस्तों, बिल्कुल सही बोल रहे हो आप लोग। और टू थाउजेंड परफेक्ट हो गया आपका परचेज अकाउंट भी बैलेंस, परचेज अकाउंट भी बैलेंस हो गया। अब क्या रहेगा, अब बचा सिर्फ मोहन्स अकाउंट। अच्छा, मोहन्स अकाउंट थोड़ा सा संभल के कीजिएगा दोस्तों, क्योंकि दोनों साइड्स में वैल्यूज है, दोनों साइड में नंबर्स आपको दिए गए हैं, आपके अमाउंट कुछ ना कुछ तो है। Debit साइड में आपकी कितनी अमाउंट है, वन थाउजेंड है। credit साइड में कितनी अमाउंट है, टू थाउजेंड है। अब आप बताइए दोनों में से बड़ी कौन सी अमाउंट है, वन थाउजेंड या टू थाउजेंड? आप कहोगे क्या पूछ रहे हो सर, टू थाउजेंड ही तो बड़ी है। तो अगर टू थाउजेंड बड़ी है तो दोनों साइड में लिख दो टू थाउजेंड टू थाउजेंड टोटल, दोनों साइड में टोटल है टू थाउजेंड। अब यहाँ की तो टोटल सही बन रही है, क्या यहाँ पे टू थाउजेंड टोटल आ रही है आपकी? लेकिन नहीं आ रही ना, कितने का डिफरेंस है, वन थाउजेंड का डिफरेंस है। तो यहाँ पे कौन सी डेट आएगी, बिल्कुल सही, last day of the month, यानी आ जाएगा thirty first Jan. Thirty first Jan क्या है, क्या लिखेंगे, बोलिए बोलिए, टू या बाय? बिल्कुल सही, टू। कौन सा है ये, बैलेंस है, कैरिड डाउन या ब्रॉट डाउन? सर टोटल के ऊपर है तो कैरिड डाउन होना चाहिए, तो इसलिए यहाँ पे आ जाएगा टू बैलेंस कैरिड डाउन। कितनी अमाउंट, वन थाउजेंड, परफेक्ट। अब हो गए दोनों साइड्स टोटल, यस बिल्कुल सही हो गई दोनों साइड की टोटल। क्या यहाँ पे Balancing खत्म हो गया? नहीं भाई, और एक, और एक पॉइंट बचा है, कौन सा, ये लास्ट डेट था, अगले महीने की पहली तारीख का भी तो हम करेंगे एंट्री, कहां पे करेंगे, इसी साइड में करेंगे या ऑपोजिट साइड में? ऑपोजिट साइड में करेंगे। तो आता है first February, to balance carried down बन जाएगा बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन। याद रखना टोटल के ऊपर कैरिड डाउन, टोटल के नीचे ब्रॉट डाउन। तो by balance brought down amount is two, ओ ओ ओ शायद यहां पे मैंने गलती कर दी है, अमाउंट यहां पे होना चाहिए था not one thousand but two thousand, यहां पे अमाउंट आपका आना चाहिए था टू थाउजेंड रुपीज। अच्छा सॉरी सॉरी सॉरी, डिफरेंस ही आपका वन थाउजेंड है ना, balance carried down is one thousand, तो आपका बैलेंस ब्रॉट डाउन भी तो वन थाउजेंड ही आएगा। क्या मैं भी गलतियां कर रहा हूं?
बिल्कुल सही, आपने बिल्कुल सही किया है दोस्तों, मैं जानता हूं यहाँ पे। तो यहाँ पे आपका टोटल 1000 है, the difference is 1000, balance carried down, तो यहाँ पे भी बैलेंस ब्रॉट डाउन 1000 ही आएगा। बिल्कुल सही से आपने ये Numerical किया है। दोस्तों इस Numerical में हमने अब तक देखा Journal entries करना, ledger postings करना और उन लेजर्स को Balancing भी करना। अच्छा दोस्तों, ये जो बैलेंसेस हमारे पास बचते हैं ना, इन्हीं बैलेंसेस को यूज करके हम ट्रायल बैलेंस बना सकते हैं। अब इसको ट्रायल बैलेंस कैसे बनाया जाता है इसका वो मैं आपको अगले वीडियो में बताने वाला हूं। लेकिन दोस्तों अगर आप इस वीडियो को यहां तक देख रहे हो, ऑलमोस्ट 28-29 मिनट्स के बाद भी देख रहे हो, तो मैं इसको अज्यूम कर सकता हूं, मैं समझ सकता हूं कि मैं जो भी आपको पढ़ा रहा हूं वो आपको समझ में आ रहा है। अगर आपको मैं मेरी पढ़ाई हुई टेक्निक अच्छी लग रही है और आपको अगर ये वीडियो अच्छे लग रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। ऐसे ही बढ़िया बढ़िया वीडियोस हम बनाते रहते हैं। और अगर आपको लगता है कि ये आपके तो काम आ गया ये वीडियो, लेकिन आपके और दोस्तों के भी काम आना चाहिए, तो इस वीडियो को शेयर करना मत भूलना दोस्तों। अपने ज़्यादा से ज़्यादा दोस्त, अपने कॉलेज के, अपने क्लास के, ट्यूशन के, हर तरह के दोस्तों के साथ इसको शेयर करना मत भूलना। और एक चीज़, आप जिन भी टॉपिक्स पर मुझसे वीडियोस चाहते हो, क्योंकि अब जैसे मैं देख, आप अगर देख रहे हो तो मुझे अलग-अलग वीडियोस पर कमेंट्स आते हैं और उन कमेंट्स पर ही मैं आजकल वीडियोस बनाने लगा हूं, क्योंकि मैं ये जानना चाहता हूं कि आपको कौन से सवाल है जो आपको तंग कर रहे हैं। तो अगर वो सवाल आपके पास ऐसे कोई सवाल है कि जिनके सॉल्यूशंस आपको चाहिए तो आप मुझे कमेंट में डालिए वो सवाल, आप मुझसे सवाल पूछिए कमेंट सेक्शन में, और मैं उन सवालों का भी आपको मेरे वीडियोस द्वारा जवाब ज़रूर दूँगा दोस्तों। ठीक है, तो कोई भी क्वेरीज है आप मुझे कमेंट्स में पूछ सकते हो, और अगर कोई नया वीडियो चाहिए तो उसके सजेशंस भी आप मुझे कमेंट्स में दे सकते हो दोस्तों। Thank you, thanks for watching and all the best.